नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज मैं एक बार फिर से आपके सामने लेके आया हूं BITGERT प्राइस। BITGERT प्राइस की दोस्तों 10 ट्रिलियन की बर्निंग होने चाहिए। 10 ट्रिलियन BITGERT प्राइस टोकन को बर्न करने जा रहे हैं एंड ओवर सेवन डेज, सात दिनों के अंदर 10 ट्रिलियन टोकन को बर्न करेंगे। आज लगभग 30 तारीख हो चुका है, तो एक तारीख से लेके 8 तारीख आप मान लो, यहाँ पर आठ, सात, आठ तारीख तक मान लो, ये जो सात दिन है, इन सात दिनों में BITGERT प्राइस की 10 ट्रिलियन टोकन बर्निंग होगी। एंड यहाँ पर BITGERT प्राइस की अनदर एक अपडेट, जिसका ऑलरेडी मैंने आपको अपडेट दिया था, बट कुछ लोगों को, कुछ गधे लोगों को कुछ चीजें समझ में नहीं आती, मैं यही बात बता रहा हूँ। तो बहुत ही बेफिजूल फालतू कमेंट्स करते हैं, तो उन लोगों के लिए ये फिर से मैं एक बार इसको, अ, एक बार फिर से क्लियर कर दूंगा कि क्या अपडेट्स है, उस चीज को भी देखेंगे एंड समझेंगे कि BITGERT प्राइस का इकोसिस्टम में क्या चल रहा है एंड इसका प्राइस में कितना इंपैक्ट पड़ सकता है, ये जो इतनी बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। अब आज का वीडियो दोस्तों स्पॉन्सर्ड बाय AVE.IO। दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो बाइनांस यहाँ पर अपना आ, पेज टोकन को बंद करने जा रहा है। एंड कहीं पर अगर आप देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, T R X old, PAX, DAI, U S D P, PAX G, PAX G, B U S D, U S D C, ये जो टोकन्स है यहाँ पर मैंने जितने नाम लिए हैं इन टोकन को बर्निंग करने जा रहा है। एंड कैसे बर्निंग करेगा, जैसे देख सकते हो Binance will burn number of page tokens equivalent amount of token used as collateral on the native network will be then release. मतलब यहाँ पर क्या है, ये जो सेम अमाउंट का ये जो बर्निंग हुआ उस अमाउंट का उस सेम नेटवर्क पे उसको कोलेटरल रखे इसको बर्निंग करेंगे, ठीक है। ये सिंपल बात है, आप समझ लो। अब जैसे कि मैं बता रहा था BITGERT प्राइस की यहाँ पर अपडेट आई है, मतलब एक तो पहले इसका इथेरियम नेटवर्क को लेके एंड दूसरा दोस्तों बर्निंग 10 ट्रिलियन को लेके। बट उससे पहले थोड़ा हम यहाँ पर देख लेते हैं AVE.IO क्या है। जैसे कि आप देख सकते हो, हम अगर ट्विटर पे आएंगे तो यहाँ पर लगभग एक लाख ग्यारह हजार के आसपास फॉलोअर है, 2021 से है मार्केट एंड इसका खुद का डिजिटलाइज एक्सचेंज है, इसको देखेंगे। एंड यहाँ पर कुछ अपडेट्स हैं इनको लेके, वो भी हम देखेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसका मतलब, अ, बहुत सारा एड्रॉप्स भी चल रहा है। Download AVE.IO app, share 500 USDT prize pool. तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था आज का वीडियो AVE.IO की तरफ से यहाँ पर स्पॉन्सर्ड है। एंड AVE.IO दोस्तों एक multi function web three interactive terminal है, जहां पर कि आप इसको यूज कर सकते हो। मतलब आप web three aggregator protocol, D X, DeFi token, N F T and multi chain over 60 chain से ज्यादा ये सपोर्ट करता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर पे जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक है, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद हम इसको ओपन करेंगे, आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा, ओवरव्यू पेज। एंड यहाँ पर आपको मल्टी फंक्शन एंड मल्टीपल, मतलब बहुत सारे जितने सारे टोकन है जो कि फेमस हो एंड न्यू टोकन, हर टोकन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ऑन स्पॉट आप इसको बाय कर सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो, चेक कर सकते हो, ट्रैक कर सकते हो, सेल कर सकते हो, ठीक है। Almost most of the pairs यहाँ पर आपको अवेलेबल मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसकी अगर हम बात करेंगे, मार्केट पे जाओगे तो ये देख सकते हो बहुत है, बी एस सी, एर्बिट्रियम, मतलब इथेरियम कोर, जितने सारे बड़े बड़े चेन से हर एक चेन का टोकन आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। आप पॉपुलर देख सकते हो, टॉप देख सकते हो, डेटा देख सकते हो, हर एक चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले वॉलेट क्रिएट करना है। वॉलेट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर वॉलेट पे क्लिक करना है। आ, क्लिक करने के बाद आपको ऐड वॉलेट पे जाना है, क्रिएट वॉलेट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ भी एक नेम देना है, मैंने पासवर्ड दे दिया, अब हम यहाँ पर कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पर सामने आ जाएगा, आपको यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे हमारा वॉलेट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, आप इसको मॉनिटर कर सकते हो। कॉइन पे चलेंगे, Pepe COIN पे चलने के बाद हम यहाँ पर जाएंगे एंड यहाँ पर इसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को कॉपी करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, इथेरियम नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर पेस्ट कर देंगे एंड इसको चेक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर 55% रिस्क दिखा रहा है, पेपे टोकन आ गया है। एंड यहाँ पर अगर हम बात करेंगे ऑन और रिवांश टाइप, एंड अगर देखोगे यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट, बाय टैक्स क्या है, सेल टैक्स क्या है, बाय गैस फीस क्या रहेगा, यहाँ पर सेल गैस फीस क्या रहेगा, हर एक डिटेल आपके सामने इस तरीके से प्रेजेंट है। तो आप यहाँ पर आके चेक कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर टोकन्स एनएफटी का भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। चेक पे जाके मॉनिटर करना चाहते हो तो यहाँ पर जाएंगे हम एंड यहाँ पर हम इसको नेटवर्क सिलेक्ट करेंगे इथेरियम एंड then हम यहाँ पर पेपे को अगर यहाँ पर पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर हम इसको मॉनिटर करेंगे। जैसे कि देख सकते हो प्राइस रिस्क लास्ट 24 आवर, तो हमें क्या चेक करना है, प्राइस चेंज लास्ट 24 आवर में यहाँ पर हम चेक कर सकते हो। यहाँ पर हर एक डिटेल मॉनिटर कर सकते हो। डिटेल अब यहाँ से आप बाय सेल भी कर सकते हो। बाय सेल करने के लिए सपोज हमें यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो पेपे टू कॉइन यहाँ पर दिखा रहा है, हम पेपे टू कॉइन पे चलेंगे एंड इसको बाय करेंगे तो बाय करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा एंड यहाँ से आप सेल भी कर सकते हो। पर आप ऐड भी कर सकते हो अपना टोकन्स को इथेरियम नेटवर्क पे। हम यहाँ पर क्या करेंगे, बीएससी नेटवर्क का टोकन को यहाँ पर जाएंगे एंड then यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो आप यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हो अपना बीएनबी को। रिसीव करना है, रिसीव करने के लिए यहाँ पर जाना है एंड यहाँ पर आपको एड्रेस कॉपी करके आप जो भी अमाउंट यहाँ पर डिपॉजिट करना चाहो वो डिपॉजिट करके यहाँ से डायरेक्ट मतलब अब बाय एंड सेल कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। बात करते हैं BITGERT प्राइस की। सबसे पहले प्राइस को आप देख लीजिए, BITGERT प्राइस की अनाउंसमेंट आई है बट प्राइस में कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है, अभी भी एक आध परसेंट है। Over the seven days price में कुछ इंप्रूवमेंट आ सकती है, हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट आ सकती है क्योंकि इतनी बड़ी बर्निंग करेंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले कुछ चीजें आपको समझना पड़ेगा, जैसे कि आएंगे तो आ, मैं सबसे पहले यहाँ पर बर्निंग की बात कर लूँ। Big news, we are thrilled to announce that we have completed a buyback 10 trillion burn, ठीक है, प्राइस यहाँ पर, and in the next seven days will burn them and making our token supply more scarce. तो सिंपल बात है, हर महीना यहाँ पर बर्निंग हो रहा है। लास्ट महीने ब्राइस टोकन ने कितना बर्न किया था? सिर्फ और सिर्फ दो बर्निंग पे एक ट्रिलियन टोकन। एंड मैंने आपको क्लियर ये चीज कही थी कि इस तरीके से बर्निंग करा तो कुछ नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ लॉलीपॉप दिखा रहे हैं। एंड बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स किए, ये किए वो किए, उसका अल्टीमेट असर आप देख सकते हो। इस बार की बर्निंग थोड़ा अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं, दस ट्रिलियन टोकन। एंड दस ट्रिलियन टोकन करने का पीछे ओवर द सेवन डेज यहाँ पर इसको आ, मतलब करने का पीछे का रीजन भी यही है कि BITGERT प्राइस ने एक अपडेट दिया है। चार तारीख को ये ये यूनिस्वैप पे अपना मतलब टोकन लेके जाएगा। एंड अगर हम बात करेंगे आठ तारीख से यूनिस्वैप से यहाँ पर ट्रेडिंग चालू हो जाएगा। ये चीजें आप ध्यान में रखना। अब जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि ये जो BITGERT प्राइस का चार तारीख पे नेटवर्क अपग्रेड हो, इथेरियम को ज्वाइन करने वाला है, ठीक है। लोगों को समझ में नहीं आता, क्लियर समझो क्या होने वाला है। चार जुलाई से इथेरियम नेटवर्क को ज्वाइन करेगा, दैट मीन्स ये अभी बीपी ट्वेंटी नेटवर्क पे है, बीपी ट्वेंटी मेन नेट पे है। And BP twenty main net का टोकन ब्रिज पे लेके जाएगा। एंड ब्रिज से हमें कहाँ मिलेगा जाने को, यहाँ पर इथेरियम नेटवर्क को जाने को मिलेगा। एंड ब्रिज में फंक्शन है ये ऐड किया गया है कि यहाँ पर ब्रिज पे आप टोकन लॉक करोगे, सेम अमाउंट का टोकन अनलॉक होगा। ब्रिज से क्या चीज निकल के आएगी यहाँ पर, जैसे कि बताया जा रहा है कि our using lock and mint function. Simple बात है, आप जितना टोकन को वहां पर लॉक करोगे उतना टोकन को मिंट करके इथेरियम टोकन ले सकते हो। ये पहली बात है, अपडेट है, ये थोड़ा क्लियर समझ लेना। अब यहाँ पर बात रही सबसे पहले कौन सा ऐसा गधा होगा जो अपना बीएससी टोकन को यहाँ पर ब्रिज पे लेके जाएगा, फिर वहां से इथेरियम पे उसको बाय करेगा। ये पहली बात है, क्योंकि अगर आप देखोगे babydoge coin की, babydoge coin की आधा सप्लाई अगर हम बात करेंगे 400 जो ये 420 420 सप्लाई है इथेरियम नेटवर्क पे उसका सप्लाई है। एंड इथेरियम नेटवर्क का कोई भी यूज नहीं करता है। बात करेंगे दोस्तों आ, जैसे कि आपने देखा रिसेंटली अगर हम बात करेंगे फ्लोकी इन्होंने अपना ब्रिज टोकन को बर्न कर दिया। बात करेंगे वोल्ट इनू का अनयूज टोकन को बर्न कर दिया। तो वाई BITGERT प्राइस ये क्यों कर रहा है, सबसे पहले बात ये हमें समझना चाहिए कि BITGERT प्राइस इथेरियम नेटवर्क पे क्यों जा रहा है। अब BITGERT प्राइस का ओन ब्लॉक से अगर बात करेंगे BRC twenty network and Bitget price काफी प्रमोट कर रहा है, दूसरे के साथ यहाँ पर मिलके मल्टी चेन फंक्शन को ऐड करके बहुत कुछ कर रहा है कि BITGERT प्राइस अपने इकोसिस्टम को डेवलप करे, अपने ब्लॉकचेन को डेवलप करे। तो फिर BITGERT प्राइस क्यों नहीं लेके जा रहा है, ये चीजें आपको समझनी चाहिए कि मैक्स टू मैक्स लोग यहाँ पर इसको बाय करके रखे हैं ये बीएससी चेन पे। अब लोग क्यों इसको वहां पर लॉक करके इथेरियम नेटवर्क पे टोकन लेंगे? तो सिंपल बात है दोस्तों, कोई मतलब नहीं बनता, कुछ ना कुछ तो अंदर पक रहा है, खिचड़ी पक रहा है जो कि हिडन है, जो कि अगर हम बात करेंगे कहीं ना कहीं हमारा मतलब का नहीं है या फिर यूजलेस अपडेट है।
बाकी दोस्तों यहाँ पर मैं जैसे कि बात कर रहा था कि प्राइस में कितना इंपैक्ट हो सकता है BITGERT प्राइस का ओवर टेन डेज में, तो फिलहाल के कंडीशन में दोस्तों BITGERT प्राइस ज्यादा से ज्यादा 20 से 25 परसेंट अगर पंप किया, उससे ऊपर लेवल का पंप आएगा नहीं। एंड 20 से 25 मैंने मैक्सिमम कहा, उतना भी शायद BITGERT प्राइस इस वक्त ये जो 10 ट्रिलियन टोकन है ये बर्निंग से नहीं जा सकता। बाकी यहाँ पर इनका इथेरियम अपग्रेड एंड दूसरी बात कहूंगा यहाँ पर अगर इनका बर्निंग ये चीज को लेके हाइप क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट मुझे नहीं लगता अभी इकोसिस्टम में इसका कुछ ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। हाँ, पचास सौ ट्रिलियन, साठ ट्रिलियन, चालीस ट्रिलियन की बर्निंग की अनाउंसमेंट आती एंड वो डेट थोड़ा बहुत हिडन रहता तो कुछ यहाँ पर बड़ा हो सकता था, या फिर BITGERT प्राइस अपना ओन ब्लॉकचेन पे लेके जाता है कॉइन को तो कुछ हो सकता था, बट मुझे यहाँ पर सिनेरियो कुछ सही नहीं लग रहा है। बाकी आपकी मर्जी, आप अगर दीवाने हो तो दीवाने हो, मेरा काम है दोस्तों आप लोगों के सामने सही चीजें प्रेजेंट करना, क्या चल रहा है, क्या कुछ होने जा रहा है, क्या कुछ हो सकता है। बाकी ऐसा है कि क्रिप्टो कॉइन में कभी भी कुछ भी हो सकता है, वो तो अलग बात है, बट जो मैक्सिमम चांस है मैंने आपको वही बताया। अभी आपका जो करना है वो आप कर सकते हो। सो, आज के वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं, बहुत जल्द तक नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।